आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने question की photo खीचो उसे crop करो और तुरंत वीडियो solution पाओ डाउनलोड नाओ Hello everyone, in this question we have to select the most appropriate word to fill in the blank and the sentence is I visit my grandparents blank यहाँ पर दिखो visit लिख है मतलब simple present tense V1 और यहाँ पर क्या दिखा रहा है? habitual action दिखा रहा है कि मैं अपने grandparents को visit करता रहता हूँ यहाँ पर इसका क्या meaning जा रहा है? क्या यहाँ पर meaning होना चाहिए? कि मैं अपने grandparents को अकसर visit करता रहता हूँ यहाँ पर अकसर आएगा यहाँ फिर कुछ हो रहाएगा वो तो हमें options के बाद ही पता लगेगा यहाँ पर देखते हैं continuously continuously का मतलब होता है बिना रुके तो continuously तो यहाँ पर right meaning नहीं दे रहा continuously का मतलब होता है without stopping unevenly unevenly का मतलब है not in a regular manner तो regular manner में नहीं होना यह यहाँ पर नहीं आएगा next हमें given है regularly regularly का मतलब होता है कि मैं regular manner में मतलब regular intervals पर वाँ पर जाता रहता हूँ आप कह सकते हो in a regular manner या फिर आप कह सकते हो at regular intervals of time अकसर जो मैंने बोला था वो अगर often दिया होता frequently दिया होता तो वो वहाँ पर right answer हो जाता पर यहाँ पर option में हमे regularly है given तो हम इसी के साथ जाएंगे बागी देख लेते है finally finally का मतलब होता है at last चलो आखिरकार यह हो ही गया तो आप इसको कह सकते हो at last तो यह भी right answer नहीं है right answer है option number 3 regularly I hope you get it Thank you आज ही डाउनलोड करें डाउटने डाप यह WhatsApp कीजिए अपने डाउट आट 4444 चार्स उपर झाल करें